सरकारी विद्यालय में जॉब, ना कोई इंटरव्यू ना कोई परीक्षा, सैलरी तीस हजार रुपये महीना। गेस्ट फैकल्टी आवेदन से महत्वपूर्ण सूचना का ये वीडियो आप सभी के लिए लेकर के आया हूँ। मैं खेमराज, एक सरकारी अध्यापक, आपको संपूर्ण जानकारी दूंगा कि किस तरह से आप गेस्ट फैकल्टी के अंदर आवेदन कर सकते हैं और इसके लिए आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट तैयार रखने होंगे, आपको सैलरी कितनी मिलेगी और आपकी योग्यता क्या होनी ज़रूरी है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण ये आप सभी के लिए वीडियो होने वाला है। तो वीडियो को मैं शुरू करने वाला हूँ। इससे पहले आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे आपको ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए वीडियो में चलते हैं। तो विद्या संबलन योजना सेवानिवृत्त शिक्षक व निजी अभ्यर्थी कर सकेंगे आवेदन। सरकारी स्कूलों में गेस्ट फैकल्टी पर लगाए जाएंगे बीएड और डीएलएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी। ठीक है भाई, तो चलिए इसमें देखते हैं दिनांकवार योजना कार्यक्रम। सबसे पहले किस तरह से आपको कहाँ से रिक्त पद है उसका पता लगेगा और कैसे आवेदन करना है। ये अध्यापक राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालयों, राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालयों, ठीक है, और महात्मा गांधी विद्यालय, इन्हीं में ही कार्य करेंगे, इनमें ही लिए जाएंगे। उच्च प्राथमिक और प्राथमिक विद्यालयों में इन गेस्ट फैकल्टी पर अध्यापक नहीं लिए जाएंगे। ये मैं आपको सबसे पहले जानकारी दे देता हूं, जिसकी लिस्टें कब आएगी देखिए, एक नवंबर तक विज्ञप्ति और रिक्तियों का प्रकाशन हो जाएगा। यानी एक नवंबर वाले दिन आपको पता लग जाएगा कि कौन से विद्यालय में किस पद पर कितने कितने पद खाली है, कौन सी विषय के खाली है, या लेवल वन के है या लेवल टू के हैं। उसके बाद दो से चार नवंबर तक आपको विद्यालय समय में आवेदन करना है। आवेदन ऑफलाइन होंगे, ऑनलाइन नहीं होंगे। आपको उसी विद्यालय में जाकर के आवेदन करना है जिस विद्यालय में आपको कार्य करने की आपकी इच्छा है। ठीक है, अगला है पाँच नवंबर को प्राप्त आवेदनों की सूची प्रकाशित करेगा स्कूल। स्कूल क्या करेगा, पाँच तारीख तक जितने फॉर्म प्राप्त हो गए चार तक, उनकी एक अस्थायी सूची जारी कर देगा कि इतने फॉर्म प्राप्त हुए हैं। सात नवंबर को पात्रता की जांच की जाएगी। आप जब फॉर्म भरेंगे तो आपसे फोटोकॉपी यानी छाया प्रति का एक सेट डॉक्यूमेंट का साथ में ले लिया जाएगा, उसकी जांच सात नवंबर को की जाएगी। उसके बाद सात नवंबर को अस्थायी लिस्ट जारी कर दी जाएगी, यानी यदि डॉक्यूमेंट आपके सही पाए गए हैं तो उसमें से आपकी एक अस्थायी लिस्ट जारी की जाएगी कि ये ये अभ्यर्थी है जो चयनित होने के लायक है और अपने डॉक्यूमेंट चेक करवाएं। नौ नवंबर को आपत्तियां मांगी जाएगी, यानी सात नवंबर से आपको जो डॉक्यूमेंट चेक करवाने हैं उसके बाद नौ नवंबर तक आपत्ति मांग ली जाएगी। यदि आपको लिस्ट में कुछ गड़बड़ लगता है तो आप आपत्ति दर्ज करवा सकते हैं। उसके बाद देखिए दस नवंबर को अंतिम वरीयता सूची, यदि नौ नवंबर तक कोई आपत्ति नहीं आती है आती है तो उसका निस्तारण भी तुरंत होगा और उसके बाद दस नवंबर को अंतिम वरीयता सूची बना दी जाएगी जो स्थायी होगी, यानी उसके बाद उसमें कोई संशोधन नहीं होगा। और जिनका स्थायी लिस्ट में नाम आ जाए उनको क्या करना भाई, ग्यारह नवंबर को मूल दस्तावेजों की जांच करवानी है। ग्यारह नवंबर को अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर के उस विद्यालय में उपस्थित होना है और अपने कागजों की जांच करवानी है। 12 नवंबर को आदेश जारी कर दिया जाएगा, यानी 12 नवंबर को जिनके डॉक्यूमेंट सही पाए गए उनका आदेश जारी कर दिया जाएगा, यानी आपकी ज्वाइनिंग ऑर्डर निकल जाएगा। तेरह उन्नीस नवंबर को कार्यग्रहण की अंतिम तिथि है, यानी 12 से लेकर 19 नवंबर तक इन सात दिनों में आप कभी भी जब चाहें उस विद्यालय में कार्यग्रहण कर सकते हैं। 19 तक कार्यग्रहण नहीं करने पर आपको अपात्र घोषित कर दिया जाएगा और अगले व्यक्ति जो आपसे नेक्स्ट पीछे था उसको बुला लिया जाएगा। तो बिल्कुल आप यदि चयनित होते हैं तो समय पर ही कार्यग्रहण कर लेवें। उसके बाद पदवार मानदेय की बात कर लेते हैं कि कितने रुपए आपको मिलने वाले हैं। तो अध्यापक लेवल वन और टू पर जो भी चयनित होंगे उनको इक्कीस हज़ार रुपये मासिक दिए जाएंगे। वरिष्ठ अध्यापक सेकंड ग्रेड नौवीं से बारहवीं तक पढ़ाने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये और प्राध्यापक ग्यारह से बारह यानी फर्स्ट ग्रेड व्याख्याता तीस हज़ार रुपये, प्रयोगशाला सहायक को इक्कीस हज़ार रुपये और शारीरिक शिक्षा शिक्षक यानी पीटीआई को इक्कीस हज़ार रुपये का वेतन दिया जाएगा। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं कि सेकंड ग्रेड टीचर या संबंधित विषय में स्नातक और बीएड होना जरूरी है। इसके अलावा फर्स्ट लेवल वालों के लिए और सेकंड लेवल वालों के लिए भी क्या पात्रता है, क्या डॉक्यूमेंट आपको चाहिए। देखिए, अध्यापक लेवल टू बीएड सहित यूजी यानी बीए में पचास प्रतिशत अंकों के साथ और रीट लेवल सेकंड परीक्षा उत्तीर्ण जिसकी वैधता समाप्त नहीं हुई हो, यानी रीट दो हज़ार बाईस है वो पास होना जरूरी है, तभी आप लेवल टू के पद पर अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा आपके बीए में पचास प्रतिशत भी होने चाहिए और संबंधित विषय में आपकी बीएड भी होनी चाहिए। अध्यापक लेवल वन है, डीएलएड सहित बारहवीं में पचास प्रतिशत अंक होने जरूरी है। रीट लेवल वन परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, वैधता समाप्त नहीं हुई हो, यानी इनको भी रीट दो हज़ार भले ही इक्कीस वाली पास हो भले ही बाईस वाली हो, दोनों चलेगी क्योंकि इनकी अभी दोनों की वैधता समाप्त नहीं हुई है। और इसके अलावा बारहवीं में पचास प्रतिशत होना जरूरी है, तो लेवल वन है उस पर आपका सिलेक्शन हो सकता है। उसके बाद प्रयोगशाला सहायक के संबंधित विषयों में बारहवीं उत्तीर्ण होना जरूरी है। ये प्रमुख शर्त है कि गेस्ट फैकल्टी तो न्यूनतम आयु आवेदित पद से संबंधित सेवा नियमों में वर्णित प्रावधानों के अनुसार होगी, यानी सेवा नियमों में जो उम्र बताई हुई है इक्कीस वर्ष, वो पूरी होना जरूरी है। ठीक है, इसके अलावा कई में अठारह वर्ष भी है, तो लगभग सभी की उम्र तो अठारह से ऊपर ही होगी। सेवानिवृत्त शिक्षक गेस्ट फैकल्टी के रूप में पात्रता इनकी भी निर्धारित की गई है। जो सेवानिवृत्त यानी रिटायर्ड है उनके लिए रीट की पात्रता नहीं रखी गई है, बाकी सभी पात्रताएं रखी गई है। और उसकी एक पात्रता यह है कि वो पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के नहीं होने चाहिए। ठीक है, इसके अलावा ये जिला स्तर पर परिवेदना समिति भी बनाई गई है। यदि कोई आपको गड़बड़ लगता है तो यहाँ पर आप जो है मांग कर सकते हैं कि भाई यहाँ पर हमारे गड़बड़ हुआ है। इसके अलावा चयन का आधार क्या रहेगा, देखिए ये रहेगी आवेदन की प्रक्रिया।
तो यहाँ पर संबंधित पीओ के पास विद्यालय में उपस्थित होकर आवेदन प्रस्तुत करना है। वरीयता सूची पद की वांछित न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता के प्राप्तांकों का पिचहत्तर प्रतिशत और प्रशैक्षणिक योग्यता के पच्चीस प्रतिशत अंक भार के आधार पर किया जाएगा। यानी आपका चयन होगा वो होगा पिचहत्तर परसेंटेज तो आपके टेंथ ट्वेल्थ या बीए में क्या प्रतिशत है, क्या मार्क्स है उसके आधार पर जुड़ेंगे, और पच्चीस प्रतिशत आपके बीएसटीसी या बीएड जो प्रशैक्षणिक है उसके आधार पर जुड़ेंगे। तो इस तरह से पचहत्तर पच्चीस जोड़ करके आपके सौ प्रतिशत के आधार पर मेरिट तैयार की जाएगी। तो ये थी गेस्ट फैकल्टी से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी, क्या-क्या योग्यताएं हैं, कितना वेतन मिलेगा, किस तरह से आप आवेदन कर सकते हैं, संपूर्ण जानकारी मैंने देने का प्रयास किया। वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपने दोस्तों के साथ ज़रूर एक बार शेयर कर दीजिएगा और कोई भी सुझाव हो तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताएं, जिससे मैं आपको अगले वीडियो में उससे संबंधित जानकारी दे सकूं। धन्यवाद, जय हिंद।